जो Project Elephant हमने चलाया, इस Project Elephant को चलाने का मकसद था कि जो हाथी की संख्या है, जो नंबर ऑफ एलिफेंट्स है ना, इनको बढ़ा दिया जाए। तथा जब हम हाथी की संख्या, बेटा यहां पे पॉइंट को समझो, यहां पे क्या है, इनका उद्देश्य था हाथी की संख्या को बढ़ा देना बेटा, नंबर ऑफ एलिफेंट की बढ़ाना, साथ ही साथ में इनका कुछ कोई ना कोई प्राकृतिक वास है या नहीं है, तो इनको अपने प्राकृतिक आवास में पुनर्स्थापित करना, इनको अपने प्राकृतिक आवास में पुनर्स्थापित करना इसका उद्देश्य था। बेटा एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे बनेगा, एग्जाम में क्वेश्चन क्या बनेगा, पहला क्वेश्चन कि Project Elephant के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। कथन नंबर वन, Project Elephant 1973 में शुरू किया गया। कथन नंबर दो, Project Elephant का ही एक अभियान है हाथी मेरा साथी या हाथी मेरा साथी। कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन नंबर ए केवल एक, केवल दो, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आपका विशेष ध्यान देना है ऑप्शन नंबर दो, हाथी मेरा साथी। अभी मैंने पढ़ाया नहीं लेकिन है इसी में, अभी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे बेटा। हाँ, ये 1973 में नहीं बल्कि 1992 में। इसका उद्देश्य क्या था? हाथी की संख्या को बढ़ाना तथा हाथियों को उनके प्राकृतिक आवास में, आवासिक जो प्राकृतिक आवास है, जो प्राकृतिक क्षेत्र है, उस प्राकृतिक क्षेत्र में पुनर्स्थापित करना इसका उद्देश्य था। यदि हम और नजर डालें, यदि हम और नजर डालें बेटा, तो यहां पे आप देख सकते हो हाथियों की अवै-, जो अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम चलाया गया। हाथियों की अवैध हत्या होने लगी और जिसके लिए हमने एक कार्यक्रम चलाया जिसका नाम था एक mike, M I K E, mike आप याद रखोगे, monitoring of illegal killing of elephant. ध्यान समझिए बेटा, यहां पे हाथियों की अवैध हत्या शुरू होने, शुरू होना गई। जब अवैध की अव, यहाँ, सॉरी, जब हाथियों की अवैध हत्या शुरू होने लगी, अवैध हाथी, यहां पे अवैध हत्या की जाने लगी हाथियों की, तो एक प्रोग्राम चलाया गया जिसका नाम था mike, M I K E, mike, monitoring of illegal killing of elephant, जिसके तहत हमने माइक को स्थापित करने, भारत में माइक स्थलों को हमने स्थापित किया, जिसका नाम है चीरा, यहां पे देख सकते हो चिरांग रिपु, कहां पे है? असम। बेटा ये सभी जो आठ माइक हैं ये आपको याद रखना है, जो दस माइक हैं ये आपको याद रखना है, आठ से दस। कौन कौन से? पहला है चिरांग रिपु। चिरांग रिपु जो माइक है, ये चिरांग रिपु कहां पे है? असम में। चिरांग रिपु कहां पे है? असम में। यहां पे देहिंग पटकाई कहां पे है? असम में। पूर्वी द्वार पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल क्या है? एक पूर्वी द्वार है।
देमाली अरुणाचल प्रदेश, गारो पहाड़ी मेघालय, मयूरभंज उड़ीसा, मैसूर कर्नाटक, नीलगिरी तमिलनाडु, शिवालिक उत्तराखंड, वायनाड केरल। ये आपको बेटा याद रखना है, ये आपको याद रखना है। कैसे याद रखोगे, हमारे साथ आप रिवीजन करो। जैसे एग्जाम में पूछा है मयूरभंज, हाँ बिल्कुल एक माइक स्थल है, उड़ीसा में है, मयूरभंज उड़ीसा में है। अच्छा शिवालिक आप कहोगे उत्तराखंड में है। अच्छा आपसे कहा जाए वायनाड तो केरल में है, ऐसे याद रखोगे बेटा, वायनाड केरल में है, शिवालिक नीलगिरी तमिलनाडु में है। तो वायनाड केरल, नीलगिरी तमिलनाडु, दो दक्षिण में आपने देख लिया। मैसूर कर्नाटक, शिवालिक उत्तराखंड, मयूरभंज उड़ीसा, गारो पहाड़ी मेघालय, देमाली अरुणाचल, पूर्वी द्वार पश्चिम बंगाल, देहांग पटकाई असम और चिरांग रिपु असम। तो इस प्रकार ये माइक स्थल हैं। तो इस प्रकार ये बातें आपको ध्यान देना है, ठीक है। प्रणाम बेटा, प्रणाम। तो इस प्रकार ये बातें आपको माइक स्थल, आखिर में ये बातें आपको, ये MIKE Programme क्यों चला गया, हाथियों की इलीगल किलिंग होना शुरू हो गई और इसीलिए हमने MIKE Programme चलाया। नेक्स्ट पॉइंट, अगला महत्वपूर्ण, हाथी मेरा साथी अभियान। आपने एक मूवी देखी होगी राजेश खन्ना की शायद है, हाथी मेरा साथी, देखा है? उसमें भी हाथियों के साथ ही जिक्र की गई है, हाथियों के साथ ही चर्चा की गई है। यहां पे पॉइंट क्या है समझने की बात यह है, हाथी मेरा साथी अभियान जो है ये एक जागरूकता अभियान पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, जिसे आप कहते हो इन, यहाँ पे, यहाँ पे यूएन यूनाइटेड नेशन, या आप कह सकते हो इन्वायरमेंट, यहाँ पे environment forest and climate change and wild life trust of India WTI द्वारा संयुक्त रूप से शुरू किया गया। पहला क्वेश्चन क्या है, यह भी आपके एग्जाम का क्वेश्चन है बेटा, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है कि हाथी मेरा साथी अभियान किसके द्वारा चलाया गया। तो हाथी मेरा साथी अभियान पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, इन्वायरमेंट फॉरेस्ट एंड इन्वायरमेंट, यहां पे देखोगे environment forest and climate change UNFCC, यहां पे E N environment, UNFCC means environment forest and climate change. तो आपको ये पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय and wild life trust of India means WTI, ये पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय एवं wild life trust of India WTI द्वारा संयुक्त रूप से शुरू किया गया। बेटा ध्यान देना है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको ये बातें भी ध्यान देनी है।
हाथी मेरे साथी अभियान से औपचारिक रूप से यह अभियान Elephant एट की मंत्रिस्तरीय बैठक में मई 2011 में शुरू किया गया। ये 2000 मई 2011 में शुरू किया गया और इस अभियान का जो मास्कोट था वो गजू, जैसे आपने गजा, गजा एक संस्कृत शब्द है जिसकी मीनिंग होती है हाथी।